राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय नौ Rajvidhya Rajguhya Yogo का श्लोक तीन देखते हैं। पहला चरण अश्रद्ध, श्र का अर्थ हुआ श आधा, शंकर जी वाला श आधा और र पूरा, श के साथ आधा द, अश्रद्ध, एंड then the पूरा है डैश के बाद उस द में अ मिक्स करेंगे। अश्रद्धाना, ना आ की मात्रा है तो विसर्ग को पढ़ेंगे हा। अश्रद्धानाः पुरु, दोनों मात्रा छोटी है, लंबा नहीं खींचना। पुरुषा, अश्रद्धानाः पुरुषा। दूसरा चरण ध, म के ऊपर आधे र की मात्रा धर मस, म के साथ आधा स, धर्मस यास्य, स आधा य पूरे के साथ स्य, ध्यान रखना है कि स है ना कि श। धर्मस यास्य, प पूरा है अ मिक्स करेंगे, र के साथ आधा न परन, त और प दोनों में अ मिक्स करेंगे परंतप। दूसरा चरण रिपीट, धर्मस्यास्य परंतप। पहला और दूसरा चरण साथ में, अश्रद्धानाः पुरुषा धर्मस्यास्य परंतप। तीसरा चरण अप्राप्य, प्रा, प्र यानी प आधा र पूरा, इस र पूरे में आ की मात्रा जोड़ेंगे, अप्रा, प आधा य पूरा, अप्राप्य, माँ के ऊपर बिंदी आधा म माम, नी व त के ऊपर आधा र है निवर, त के साथ आधा न निवर्तन्ते। तीसरा चरण रिपीट, अप्राप्य माम निवर्तन्ते। चौथा चरण, म के नीचे री से ऋषि की मात्रा है मृ, आधा त यु के साथ त्यु, मृत्यु, स के ऊपर बिंदी आधा न संसार, र में अ मिक्स कर रहे हैं संसार, व त आधा म पूरा, म के ऊपर आधा र है उसको व के साथ पहले पढ़ा जाएगा तो वर, वर देन आधा त तो वर्त, वर्त मनी, वर्त मनी। चौथा चरण रिपीट, मृत्यु संसार वर्तमनी। तीसरा और चौथा चरण साथ में, अप्राप्य माम निवर्तन्ते मृत्यु संसार वर्तमनी। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, अश्रद्दधानः पुरुषा धर्मस्यास्य परन्तप अप्राप्य माम निवर्तन्ते मृत्यु संसार वर्त्मनि। अगेन, अश्रद्दधानः पुरुषा धर्मस्यास्य परन्तप अप्राप्य मां निवर्तन्ते मृत्यु संसार वर्त्मनि। श्लोक का अर्थ देखेंगे। अश्रद्धानः यानी जो श्रद्धा नहीं रखते हैं। कौन? पुरुषः, मनुष्य। अश्रद्धानः पुरुषा। Then धर्मस्यास्य, धर्मस्य अलग करेंगे और यस या धर्मस्यास्य है ना, तो या में जो अ है उसको अलग करेंगे। धर्मस्य धन अस्य, ये दो शब्द है। धर्मस्य यानी धर्म की महिमा पर, अस्य यानी इस, परंतप यानी शत्रुओं को तपाने वाले अर्जुन, ही अर्जुन को, हे शत्रुओं को तपाने वाले अर्थात अर्जुन या हे परंतप, जो इस धर्ममय, इस धर्ममय भगवान किसके लिए कह रहे हैं? जो पिछले दो श्लोकों में भगवान जिसे राज विद्या कह रहे हैं, जिसे राजगुह्य कह रहे हैं, अर्थात जो विज्ञान सहित ज्ञान है, जिसे भगवान ने विद्याओं का राजा बताया है, जिसे अत्यंत गोपनीयों का राजा बताया है, जिसे पवित्र बताया, अत्यंत श्रेष्ठ बताया है, जिसका फल प्रत्यक्ष है, जो करने में अत्यंत सुगम है, वो विज्ञान सहित ज्ञान पर जो श्रद्धा नहीं रखता है, उसके लिए क्या बता रहे हैं भगवान? अप्राप्य, वो प्राप्त नहीं करता है। किसको? माम, मुझे, यानी भगवान अपने लिए कह रहे हैं निवर्तन्ते, बार बार लौटता रहता है। किसमें? मृत्यु संसार, इस मृत्यु रूप वर्तमानी संसार में बार बार लौटता रहता है। पूरा अर्थ क्या हुआ? भगवान बोलते हैं हे परंतप, इस धर्म की महिमा पर, मतलब इस विज्ञान सहित ज्ञान पर जो श्रद्धा नहीं रखता, उसे वो मुझे ना प्राप्त कर कर बार बार इस मृत्यु रूप संसार वर्तमानी में फंसा रहता है, मतलब उसे बार बार जन्म मरण लेना पड़ता है। लेकिन जो इस बात को स्वीकार कर लेता है, जो इस विज्ञान सहित ज्ञान को मान लेता है, जिसे हम इस अध्याय नौ में आगे देखेंगे, उस पे जो श्रद्धा रखता है, विश्वास रखता है और ये बात मानता है कि संसार में मिले हुए सब पदार्थ केवल परमात्मा के हैं, केवल परमात्मा को प्राप्त करने के साधन है, इन पर हमारा कोई अधिकार नहीं है, तो अवश्य ही वो श्रद्धा रखने वाला मनुष्य परमात्मा को प्राप्त होता है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलू नहीं। नारायण नारायण। आगे के श्लोकों में हम देखेंगे कि ये विज्ञान सहित ज्ञान है क्या, जिस पे श्रद्धा रखने से अवश्य ही हम परमात्मा को प्राप्त कर सकते हैं और हम इस जन्म मरण के चक्र से हमेशा हमेशा के लिए छूट सकते हैं। नारायण नारायण।